Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Magnet Brains provide कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ, हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे और साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है हमारी class 11th biology unit number 3, that is cell structure and functions. और इस यूनिट के अंदर हम पढ़ने वाले हैं सेकंड चैप्टर जो कि है biomolecules. ठीक है, कि बॉडी, एक लिविंग बॉडी के अंदर कौन-कौन से मॉलिक्यूल्स होते हैं वो पढ़ने वाले हैं। ये आपके ncert में Chapter 9 है और इस वीडियो में मैं कवर करूंगी Chapter Overview कि हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे इस चैप्टर में और उनका क्या लिंक है, और उसके बाद मैं इंट्रोडक्शन पार्ट इसमें लूंगी, राइट। चलिए तो फटाफट आर you guys ready, जल्दी बताइए। तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर कीजिए जल्दी जल्दी फटाफट सारे के सारे बच्चे, क्योंकि ये तो आपका क्या है, अटेंडेंस है और अटेंडेंस लगानी तो बिल्कुल ज़रूरी है, राइट। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो हम देखते हैं कौन-कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं हम इस चैप्टर के अंदर। तो देखिए, सबसे पहले हम करेंगे how to analyse chemical composition, right. तो केमिकल कंपोजिशन की बात करूं तो हमें क्या एनालाइज करना है, केमिकल कंपोजिशन मतलब सेल जो है, हम सेल की बात कर रहे हैं इस यूनिट में, तो सेल जो है, सेल के अंदर क्या केमिकल का कंपोजिशन है उसे हम क्या बोलते हैं, एनालिसिस ऑफ केमिकल कंपोजिशन। और हमारी बॉडी के अंदर जो केमिकल है वो ऑर्गेनिक भी है और इनऑर्गेनिक भी है, तो हम यहाँ पर ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल और केमिकल की बात करने वाले हैं, राइट। किसकी, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल या केमिकल कंपाउंड की बात करने वाले हैं, राइट। तो हम देखेंगे कि हमें एक एसिड सॉल्यूबल पूल मिलता है, एक एसिड इनसॉल्यूबल पूल मिलता है, राइट। तो एसिड सॉल्यूबल पूल में कौन होते हैं, इनसॉल्यूबल पूल में कौन होते हैं, वो सब हम पढ़ेंगे, राइट। उसके बाद नेक्स्ट है प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स, ठीक है। तो फिर हम नेक्स्ट जो पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में केमिकल कंपोजिशन के बाद प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स की कौन-कौन से मेटाबोलाइट्स प्राइमरी होते हैं, कौन-कौन से सेकेंडरी होते हैं, वो सब पढ़ेंगे। आर्बिट्रिन क्या होता है, कौन से टॉक्सिन्स होते हैं, सब कुछ पढ़ने वाले हैं, राइट। फिर हम पढ़ेंगे बायो मैक्रोमोलिक्यूल। हम क्या पढ़ने वाले हैं, बायो मैक्रोमोलिक्यूल। बायो का मतलब जो लिविंग बॉडी के अंदर है, सेल के अंदर है। मैक्रो का मतलब होता है बिग, ठीक है। क्या है बायो मैक्रोमोलिक्यूल? तो ये साइज के बेसिस पर बोला है, किसके बेसिस पर? साइज के बेसिस पर, राइट। तो जिनका साइज ज्यादा है, जो एसिड इनसॉल्युबल पूल में मिल रहे हैं, वो क्या हो जाएंगे? बायो मैक्रोमोलिक्यूल। क्या हो जाएंगे? बायो मैक्रोमोलिक्यूल, ठीक है। तो ये कहाँ मिलेंगे आपको? एसिड इनसॉल्युबल पूल में, राइट। और इनका साइज क्या होता है? साइज जो होता है इनका लार्ज होता है, राइट। इनका साइज जो होता है 800 डाल्टन से ज्यादा होता है, राइट। चलिए, साइज इसका क्या होता है? लार्ज, ठीक है। कहाँ मिलते हैं? एसिड इनसॉल्युबल पूल में मिलते हैं। कहाँ मिलते हैं? एसिड इनसॉल्युबल पूल में। कहाँ मिलते हैं? एसिड इनसॉल्युबल पूल में, राइट। फिर हम पढ़ेंगे प्रोटीन के बारे में कि प्रोटीन किससे बना होता है। तो हम पढ़ेंगे कि प्रोटीन जो है वो क्या है? पॉलीपेप्टाइड चेन है। क्या है? पॉलीपेप्टाइड चेन। किसकी? मतलब पॉलीमर है किसका? अमाइनो एसिड का। मतलब ये क्या है? Polymer of amino acid, polymer of amino acid ये पढ़ने वाले हम, ठीक है, कि कैसे अमाइनो एसिड जुड़ते जाते हैं, जुड़ते जाते हैं और क्या बनाते हैं, जल्दी बताइए, प्रोटीन बनाते हैं, राइट। फिर हम बात करें पॉलीसेकेराइड की, तो पॉली का मतलब होता है बेटा मैनी, पॉली का मतलब क्या होता है? मैनी। सेकेराइड का मतलब होता है शुगर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है पॉलीसेकेराइड का मतलब कि यहाँ पर बहुत सारी शुगर, शुगर की जो मोनोमेरिक यूनिट होती है, ठीक है, मतलब मोनोसैकेराइड जुड़कर क्या बना रही है? पॉलीसेकेराइड, ठीक है। तो many monosaccharide unit, monosaccharide unit present in polysaccharide, right. इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं? होमोपॉलीसेकेराइड, हेट्रोपॉलीसेकेराइड, ठीक है, होमोपॉलीमर, हेट्रोपॉलीमर पढ़ने वाले हैं। कार्बोहाइड्रेट जो है मेनली कि कौन कौन सी शुगर जो है मोनोसेकेराइड है, कौन सी शुगर डाइसेकेराइड है, कौन सी शुगर जो है वो पॉलीसेकेराइड है, मतलब ग्लूकोज, फ्रक्टोज, लैक्टोज, गैलेक्टोज, ठीक है, इन सब के बारे में पढ़ने वाले हैं हम। सेलुलोज के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, हम काइटिन के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है, हम, अ, कार्बोहाइड्रेट में, अ, क्या स्टार्च के बारे में पढ़ने वाले हैं, ग्लाइकोजन के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो ये सब कहाँ पढ़ेंगे हम? शुगर के अंदर, मतलब कार्बोहाइड्रेट के अंदर, मतलब पॉलीसेकेराइड के अंदर, ठीक है। ये सब कुछ पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर क्या क्या पढ़ेंगे जल्दी बताइए। यहाँ पर पढ़ेंगे हम मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड एंड पॉलीसेकेराइड। क्या पढ़ने वाले हैं? मोनोसेकेराइड, डाइसेक्राइड क्या होती है? एंड पॉलीसेक्राइड, राइट। ये सब पढ़ने वाले हैं। और ये क्या है जल्दी बताइए, कार्बोहाइड्रेट है। क्या है? कार्बोहाइड्रेट, राइट। नेक्स्ट है न्यूक्लिक एसिड्स। तो न्यूक्लिक एसिड में कौन आता है? आरएनए और पॉली, आरएनए एंड डीएनए। क्या आता है? आरएनए एंड डीएनए। तो हम यहाँ पर राइबो न्यूक्लिक एसिड के बारे में पढ़ने वाले हैं और किसके बारे में पढ़ने हैं वाले हैं? डीएनए के बारे में, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड के बारे में, मतलब इनका मोनोमर क्या होता है वो पढ़ने वाले हैं। तो ये क्या है? एक पॉलीमर यूनिट है। क्या है? यहाँ पर राइबो न्यूक्लिक एसिड और डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड जो है ये क्या है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है। क्या है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन। तो ये क्या है बेटा? पॉली न्यूक्लियोटाइड चेन है जो कि बनी हुई है किससे? जो कि बनी हुई है किससे जल्दी बताइए। ये बनी हुई है आपकी न्यूक्लियोटाइड से। किससे बनी हुई है? Made up of many nucleotide, ठीक है। नेक्स्ट है स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन पढ़ने वाले हैं कि प्रोटीन के तीन टाइप होते हैं, प्रा-, चार टाइप होते हैं वैसे तो। हम प्राइमरी प्रोटीन स्ट्रक्चर पढ़ने वाले हैं, primary structure of protein, right. फिर हम पढ़ेंगे सेकेंडरी स्ट्रक्चर, क्या पढ़ेंगे? सेकेंडरी स्ट्रक्चर। फिर हम पढ़ने वाले हैं टर्शरी स्ट्रक्चर एंड लास्ट में हम पढ़ेंगे क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। क्या पढ़ने वाले हैं? क्वाटरनरी स्ट्रक्चर, राइट। तो ये सारा हम कवर करने वाले हैं यहाँ पर, राइट। इतना ही नहीं, इसके बाद भी क्या-क्या चीज़ें कवर करेंगे वो मैं बताती हूँ। उससे पहले आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए तो आगे हम देखेंगे एंजाइम, राइट, कि एंजाइम जो है ओके, वो केमिकल रिएक्शन में कैसे हेल्प करता है, क्या प्रोसेस होती है इसमें, how do enzyme bring about such a high rate of chemical conversion, ठीक है। तो एंजाइम जो है वो रिएक्शन को कैसे कन्वर्ट करता है, हाई रेट ऑफ कन्वर्जन मतलब कैसे रिएक्टेंट को इतने जल्दी प्रोडक्ट में कन्वर्ट करता है, विदाउट एंजाइम ये प्रोसेस कितनी स्लो होती है, But with the help of enzyme ये प्रोसेस कितनी ज़्यादा फास्ट हो जाती है, ये सब कुछ पढ़ने वाले हैं। Nature of action of enzyme की भाई एंजाइम कैसे वर्क करता है ये सब पढ़ेंगे। Factor affecting the enzyme activity, कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जिसकी वजह से एंजाइम की एक्टिविटी इफेक्ट होती है, अफेक्ट होती है, राइट। फिर classification and nomenclature of enzyme की भाई क्लासीफाई किया है हमने आ, किसको, एंजाइम को, और क्या नॉमेनक्लेचर है वो सब पढ़ने वाले हैं। कोफैक्टर्स क्या होते हैं ये सब कुछ हम एंजाइम के अंदर पढ़ने वाले हैं, राइट। तो जल्दी से इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए। तो उसके बाद फिर हम करेंगे NCERT solution, multiple choice questions, most important question and last में हम करेंगे कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। क्या करने वाले हैं? कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, राइट। चलिए तो स्टार्ट करें भाई। देखिए इंट्रोडक्शन पार्ट क्या है। There is a wide diversity in living organism in our biosphere, right. तो जो बच्चों को बायोस्फीयर में कंफ्यूजन है प्लीज वो देख लेना, बायोस्फीयर में कौन आता है, लिविंग एंड नॉन लिविंग दोनों चीज आती है, राइट। जैसे कि आपने इकोसिस्टम देखा है, राइट। इकोसिस्टम जो होता है, जो पॉन्ड का एक इकोसिस्टम देख लिया आपने कि भाई उसमें मछली है, उसमें मेंढक है, उसमें आ, क्या बोलते हैं पौधे लगे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दिख रही, तो वो एक इकोसिस्टम बनाया है बायोटिक एंड एबायोटिक फैक्टर से, ठीक है। तो यहाँ पर भी बहुत सारे इकोसिस्टम मिलकर क्या बनाते हैं, बायोस्फीयर को बनाते हैं। किसको बनाते हैं? बायोस्फीयर को, ठीक है। तो इकोसिस्टम यहाँ पर, या मैं बायोस्फीयर की बात करूँ तो इसमें क्या होते हैं, लिविंग एंड नॉन लिविंग दोनों चीज़ होती है, ठीक है। और यहाँ पर क्या होते हैं, बहुत सारे इकोसिस्टम इन्वॉल्व होते हैं। क्या होते हैं? इकोसिस्टम, ठीक है। तो हमारे इकोसिस्टम में, या मैं बात करूं बायोस्फीयर में, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी में एंजाइम्स प्रेजेंट है, राइट। बहुत सारे एंजाइम्स प्रेजेंट है, ऑर्गेनिज्म सॉरी ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है, है ना। अलग अलग ऑर्गेनिजम्स दिख रहे हैं कि नहीं आपको? आप इधर उधर जाओगे आपको अलग अलग प्रकार की स्पीसीज देखने को मिलेगी। तो हाँ, हमारे बायोस्फीयर में wide varieties of organisms present है, राइट। अब now a question that arises in our mind, are all living organism made of same chemicals? It means elements and compound. अब मेरे दिमाग में एक बात आई कि ह्यूमन इतना बड़ा है, इससे बड़ा हाथी है, उससे बड़ा जो है दूसरा कोई तो नहीं है, ठीक है, मतलब घोड़ा है, हम देख लें कि एक शेर है, टाइगर है, ठीक है, और हम देख लेते हैं हमारे बाजू में मच्छर बैठा हुआ है, मक्खी है। तो यहाँ पर हमने देखा कि बहुत अलग अलग वैरायटीज़ है, बट क्या इन सारी वैरायटीज़ के अंदर जो स्पीसीज है या ऑर्गेनिज्म है, इन सारी ऑर्गेनिज्म के अंदर जो केमिकल्स है वो सेम है?
है ना, जो एलिमेंट और जो कंपाउंड्स है वो क्या सेम है सभी के अंदर? क्यूरियोसिटी तो ऑब्वियस सी बात होगी कि यार हाथी इतना बड़ा है एक, है ना, एनिमल है, मैमल है, और मैं बात करूं कि एक चींटी है, तो इन दोनों में क्या सेम, सेम कॉम्पोजिशन होगा, इनके केमिकल कॉम्पोजिशन सेम होगा, इनके सेल के अंदर सेम कॉम्पोजिशन होगा। ऑब्वियस सी बात है, ये क्यूरियोसिटी तो आपके मन में आई होगी, अगर नहीं आई तो बहुत बड़ी बात है फिर, समझ रहे हो। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ऐसी क्यूरियोसिटी लाया करो अपने मन में, राइट। चलिए, तभी सब्जेक्ट को पढ़ने में मजा आता। You have learn in chemistry how elemental analysis is performed, right. तो भाई आपको हेमंत सर ने तो पढ़ाया होगा कि केमिकल केमिस्ट्री में एलिमेंटल एनालिसिस कैसे परफॉर्म करते हैं, राइट। नहीं पढ़ाया होगा तो एक बार पूछ लेना उनसे, बट मैं तो पढ़ाऊंगी ही आपको बिल्कुल, ठीक है। If we perform such an analysis on plant tissue, animal tissue or microbial paste, we obtain a list of elements like carbon, hydrogen, oxygen and several others and their respective content per unit mass of the living tissue. भाई मैंने क्या किया, केमिकल एनालिसिस करना है मुझे, क्या करना है, एलिमेंटल केमिकल एनालिसिस करना है। तो मुझे क्या करना है, किसी भी प्लांट या जो मैं बात करूं एनिमल या माइक्रोबियल से क्या ले लूं, जल्दी बताइए, टिश्यू ले लूं और इसका क्या बना लूं, पेस्ट बना लूं, है ना, क्या बना लूं, पेस्ट, चटनी बना लूं इसकी, सच में चटनी बनाते हैं। तो क्या करा कि मैंने प्लांट टिश्यू या एनिमल टिश्यू किसी से लिया और उसमें क्या बनाया, उसका पेस्ट बनाया। किसमें, ट्राइक्लोरोएसेटिक एसिड में पेस्ट बनाते हैं और उस पेस्ट को क्या करते हैं, वीकर पे एक चीज़ क्लोथ रखते हैं, राइट, और उससे छनाते हैं, छानते हैं उसको, ठीक है। तो छानते हैं तो देखते हैं कि जैसे आप छन्नी का यूज़ करते हो चाय छनाने के लिए, तो चाय पत्ती चाय पत्ती छन्नी में रह जाती है और जो लिक्विड पार्ट रहता है, जो इसका वो सीव्स जो होते हैं छन्नी में जो छेद होते हैं उससे वो निकल जाता है। तो वो क्या क्यों निकल गया, क्योंकि उनका साइज़ बहुत छोटा था, बट जो चाय पत्ती है उनका साइज़ ज़्यादा था, वो तो सीव जो है उसका साइज़ छोटा रहा और चाय पत्ती का साइज़ बड़ा हो गया, तो वो उसके ऊपर रह गया। तो ऐसा ही होता है किसमें, जल्दी बताइए, एलिमेंटल एनालिसिस में। तो इसमें हमने क्या किया, एक पेस्ट बनाया, क्या बनाया, पेस्ट बनाया, और उस पेस्ट को हमने क्या करा, छाना, किसकी मदद से, चीज़ क्लोथ की मदद से। तो हमें कुछ पार्ट जो है, कुछ कंटेंट जो है वो कहाँ मिल गया, वीकर के अंदर, और कुछ क्या मिल गया, चीज क्लोथ के ऊपर। तो जो वीकर के अंदर मिला उसे हमने बोला एसिड सॉल्यूबल सॉल्यूशन, क्या बोला, एसिड सॉल्यूबल सॉल्यूबल पूल। या दूसरा वाला जो पार्ट है जो चीज क्लोथ के ऊपर है उसे हमने बोला एसिड इनसॉल्यूबल पूल। क्यों बोला, क्योंकि ट्राइक्लोरोएसेटिक एसिड में जो सॉल्यूबल है, जो घुल गया, जो नीचे पहुंच गया, वो एसिड सॉल्यूबल पूल है। जो नहीं घुला वो कहाँ पर मिल गया आपको, जल्दी बताइए, वो आपको ऊपर मिल गया। तो ऐसे ही हम क्या करते हैं, केमिकल एनालिसिस करते हैं, राइट। तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिला, carbon, hydrogen, oxygen and several others elements, right. तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए।
चलिए भाई, तो अब देखिए, however a closure examination reveals that the relative abundance of carbon hydrogen with respect to other elements is higher in any living organism than in earth crust. इनका पॉइंट क्या है कि भाई जब हमने एग्जामिनेशन किया तो क्या देखने को मिला, the relative abundance of carbon and hydrogen with respect to other elements, है ना, दूसरे एलिमेंट्स के रिस्पेक्ट में कार्बन और हाइड्रोजन का अबंडेंस ज्यादा मिला कहाँ पर, uh, is higher in any living organism, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के सेल में, देन द अर्थ क्रस्ट। किसमें, अर्थ क्रस्ट में जितना एलिमेंट है उससे, मतलब एक ऐसा नहीं है कि मैम पूरा अर्थ क्रस्ट का मिलाएँगे, नहीं, ठीक है, हम देखेंगे कि परसेंटेज जो है वेट ऑफ अर्थ क्रस्ट जो है और ह्यूमन बॉडी के अंदर जो हम परसेंटेज देख रहे हैं किसका, एलिमेंट्स का, तो यहाँ पर क्या मिल रहा है, रिलेटिव अबंडेंस मिल रहा है कार्बन और हाइड्रोजन का with respect to other elements. और भी एलिमेंट्स दिख रहे हैं आपको यहाँ, देखिए ऑक्सीजन दिख रहा है, नाइट्रोजन दिख रहा है, sulphur, sodium, calcium, magnesium and silicon, ठीक है, तो इतने सारे हैं, इनके रिस्पेक्ट में हाइड्रोजन एंड कार्बन का जो परसेंटेज है वो ज़्यादा है किसमें, ह्यूमन बॉडी में as compare to earth crust, right. कैसे देखिए, हाइड्रोजन की अगर मैं बात करूँ तो हाइड्रोजन अर्थ क्रस्ट में कितना है, पॉइंट वन फोर। वहीं पर अगर मैं बात करूँ ह्यूमन बॉडी की तो यहाँ पर क्या है, पॉइंट फाइव जीरो, मतलब वन फोर और पॉइंट फाइव जीरो में बहुत डिफरेंस है, है ना। चलिए, तो मतलब यहाँ पर ये क्या है, ज़्यादा है। नेक्स्ट है कार्बन की अगर मैं बात करूँ तो अर्थ क्रस्ट में आपको कार्बन मिल रहा है जीरो पॉइंट जीरो थ्री, वहीं पर ह्यूमन बॉडी के अंदर मैं कार्बन की बात करूँ तो कितना मिल रहा है, एटीन पॉइंट फाइव। तो इनकी अबंडेंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है, इनकी अबंडेंस क्या है, बहुत ज़्यादा है। बेटा आप कंफ्यूज मत होना, ये मत बोलना कि मैम देखो यहाँ पर तो पॉइंट फाइव है और यहाँ पर तो थ्री पॉइंट थ्री है, यहाँ पर तो मैम, अ, वन पॉइंट फाइव है, यहाँ पर तो सिक्सटी फाइव है, ये तो बहुत ज़्यादा है। आप हाइड्रोजन और कार्बन को अबंडेंस क्यों बोल रहे हो? यहाँ पर हम किसके रिस्पेक्ट में बोल रहे हैं बताइए। यहाँ पर आपको जो डिफरेंस देखने को मिल रहा है वो बहुत ज्यादा मिल रहा है, इनमें इतना डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा। देखो 45 और 65 में इतना डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा, यहाँ पर इसमें इतना डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा, बट यहाँ पर आपको काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिल रहा है, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फटाफट ये इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो अबंडेंस हमारी बॉडी में किसका है, हाइड्रोजन एंड कार्बन का, right, with respect to earth crust, right. चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है?
तो देखिए यहीं पर हमारा इंट्रोडक्शन पार्ट और Chapter Overview खत्म होता है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आप हमें यूट्यूब चैनल पे तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे डेली बेसिस पर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, डेली बेसिस पर आप recorded videos and live session attend कर सके और आपका किसी भी प्रकार का बैकलॉग ना रहे। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर। तो पेज को फॉलो कर, करने के लिए आपको सिंपली कहाँ जाना है, गूगल पे या क्रोम पर जाना है, वहाँ टाइप करना है Magnet Brains. जैसे ही आप Magnet Brains टाइप करोगे आपको इस टाइप का एक पेज ओपन होगा एंड इस पेज में kindergarten to class twelfth class तक की कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल रहेगी। स्पेशली इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास के लिए यहाँ पर आपको स्ट्रीम वाइज प्लेलिस्ट अवेलेबल रहती है, जैसे कि साइंस स्ट्रीम की अलग है, कॉमर्स स्ट्रीम की अलग है एंड ह्यूमैनिटी स्ट्रीम की अलग है। और इस कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट में आपको हर एक चैप्टर के अंदर इंक्लूड रहेगा पूरा ncert की theory, advance theory, NCERT solution, MCQs, MIQs, one shot revision, quick revision, daily practice questions. इन सभी के थ्रू आप अपनी स्टडी को काफ़ी स्मार्ट और अपने सब्जेक्ट को काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाने वाले हैं। तो आप जो क्विक रिवीजन है उससे बार-बार प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is W W dot magnet brains dot com. और आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं Magnet Brains के टॉप कोर्सेज की तरफ। उससे पहले जान लीजिए कि Magnet Brains के दो चैनल है, Hindi medium channel and English medium channel. Hindi medium channel पे सारे कोर्सेस आपको हिंदी में अवेलेबल रहेंगे, वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पे सारे कोर्सेस आपको इंग्लिश में अवेलेबल रहेंगे। अब बात आती है इन दोनों चैनल पे कौन-कौन से कोर्सेस अवेलेबल है, तो यहाँ पर आपको CBSE बोर्ड की तैयारी कराई जाती है। किसकी? CBSE बोर्ड की। क्या सिर्फ CBSE बोर्ड की तैयारी कराई जाती है कि स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चों के लिए Magnet Brains का प्लेटफॉर्म नहीं है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि Magnet Brains CBSE बोर्ड के साथ स्टेट बोर्ड को भी इंक्लूड करता है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. इसके साथ ही Vedic maths, crash course and spoken English, ये सारे के सारे टॉप कोर्सेज Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में प्रोवाइड कराता है। जी हाँ, आपने यही सुना और मैंने यही कहा, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। तो जुड़े रहिए मुझसे और Magnet Brains से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।